नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है Global Max Farming के ऊपर। आज अपने pig farm के अंदर यूज़ होने वाले एक इंजेक्शन डोजलिव साल्ट है L- Carnitine, इसके बारे में बात करेंगे। वीडियो शुरू होने से पहले आप हमारी वीडियो को लाइक करें व चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि ऐसी वीडियो समय समय पर pig farm के, के अंदर यूज़ होने वाले इंजेक्शनों की इंफॉर्मेटिव वीडियो आप तक लाते रहें। किसान भाइयों, सबसे पहले अपने बात करेंगे ये जो इंजेक्शन है L- Carnitine, जो इसके अंदर साल्ट है, ये किस किस बीमारी में यूज़ आता है। किसान भाइयों, जैसा कि pig farm के अंदर आपको पता ही है, जानवर कई बार <clears throat> खाना पीना छोड़ देता है। जहाँ उसको कोई लंबी बीमारी हुई है, बीमारी से रिकवर हो गया तो उसके बाद भी वो बहुत कम खाना पीना छोड़ता है। यदि अपने सीधी भाषा में कहें तो pig farm के अंदर यदि जानवर कुछ खा पी नहीं रहा और वो सुस्त हो गया है और लंबी बीमारी के बाद वो खाना पीना कम कर चुका है, तो उस टाइम अपने ये डोजलिव का L- Carnitine injection जानवर को देंगे। इससे उसकी लीवर संबंधित या उसके खाने पीने संबंधित जो भी दिक्कतें हैं उसके ऊपर ये बहुत अच्छा काम करता है। अब अपने बात करते हैं इसके प्राइस की। तो किसान भाइयों, ये सितंबर 2023 मंथ के अंदर इस इंजेक्शन का जो एमआरपी है वो दो सौ चालीस रुपये तीस एम एल का एमआरपी है। और अब अपने बात करेंगे इस इंजेक्शन की डोज की। तो किसान भाइयों, जैसा कि ये जो इंजेक्शन है ये अपने 40 किलो बॉडी वेट पे एक एम एल लगता है और इसके अंदर जो साल्ट है वो है L- Carnitine दो सौ एम जी पर एम एल के अंदर होता है जी। और ये जानवर को देते हैं अपने पाँच छः एम जी एक के बॉडी वेट पे जाएगा। तो आप मोटा मोटा मान के चलो एक क्विंटल का जानवर है तो उसको ये मोटा मोटा जाएगा, छः से मल्टीप्लाई कर लो सौ सौ के साथ, तो मोटा मोटा ये चला गया छः सौ एम जी डोज। तो यदि अपने एक क्विंटल पे इसकी डोज एम एल के अंदर निकालेंगे तो ये डोज बैठेगी जी तीन एम एल, क्योंकि एक एम एल के अंदर दो सौ एम जी है तो तीन एम एल के अंदर छः सौ एम जी हो गया। इसका रिजल्ट बहुत ही शानदार है। आप इसको अपने pig farm के ऊपर यूज़ कर सकते हो। इसका मुख्यतः यूज़ जैसे कि पहले बताया है, पशु खाना नहीं खा रहा और पशु को अपने कई दिनों से इंजेक्शन लगाए हैं, वो बीमार था, बुखार था और उसके बाद उसने खाना छोड़ दिया, उस टाइम अपने लगाते हैं। या फिर यदि अपने एक फार्म से जानवर दूसरे फार्म पे लेके गए हैं, रास्ते में गर्मी या स्ट्रेस की वजह से उस फार्म पे जाके जानवर खाना नहीं खा रहा, तो अपने ये L- Carnitine साल्ट का इंजेक्शन 100 के जी बॉडी वेट पे तीन एम एल पशु के अंदर यूज़ कर सकते हैं। या आसान शब्दों में कहें तो 40 के जी बॉडी वेट पे ये एक एम एल इंजेक्शन यूज़ के अंदर ले सकते हैं। इस इंजेक्शन का रिजल्ट काफ़ी शानदार है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।